हाई फ्रेंट्स आईए इस वीडियो में कुछ नए जानते हैं इसमें क्या समझे है मैं आपको बता दू जो की नॉर्मल है आप लोग नए नए मेकैनिक जो की सिख रहे हैं उनको नहीं समझ में आता है तो चलिए मैं बता दू सबसे पहले दखिए रेट किलर में जो प्रिसे ज्यादा बनने के करण पांट ट्रांजिस्टर जल जाता है तो इस एमपलिफियर में यहीं समस्या है एक subscriber का विडियो था बार बार ट्रांजिस्टर जलने और फिव जलने की समस्या थी तो इसमें बार सिंग वोल्टेज कम कीजिए और प्रिसेट इससे डबल वहलू की आटाईए यह एंप्लिफायर आपको डिएड़ सवाट तक बिल्कुल राम से बजा कर देगा अगर आपको इसको मोडिफाई किजेगा तो यह दो सवाट तक बहुत ही बेस्ट क्वैल्टी में बजाएगा इस टाइप का एंप्लिफायर आप बहुत ही कम देखने को मिलता है और नहीं कमपनिया भी से बना रही है क्योंकि डेवर ट्रांसफर्मर वाले एंप्लिफायर होता है हलाकि एक जमाना था इसका आज से 15-20 साल पहले बहुत ही बेस्ट मना जाता था आज भी अगर इसको अच्छे से बना दिया जाए तो नए जुतना भी आ रहे हैं डेवर ब प्रोबलम नहीं होना चाहिए डायोड भी ठीक है इसको आप साफ कीजिये बेस्टेबल बोट साफ कीजिये माइक बोट साफ कीजिये जो भी कनक्षन में प्रोबलम हों आप मेरा वीडियो देखकर रिपेर कर सकते हैं अब 2-3 दिन के अंदर फूल रिपायर की वीडियो आन कि इसको नहीं बनाया जा सकता है लेकिन अभी फिलाल इतना वक्त नहीं है कि इसको बनाया जाए तो भाई साब यहीं सलाह में दूंगा आपको इसको हटा दीजिए बेस्ट्रेबल दूसरे किट ले लिजिए आप हमसे भी ओडर करके ले सकते हैं ट्रांसफर्मर दूसरा ले लिजिए ट्रांसफर्मर की कोर में जंग लग चुकी है आउट्पुट ट्रांसफर्मर दूसरे लगाई है और इसका मदर बोर्ड जो की पाउर सप्लाई बोर्ड होता है यह वला यह ठीक है इसे चेंज मत किजिए लेकिन यह जो माइक बोर्ड है बेस्टेबल बोड है इसे चेंज करना पड़ेगा तो हो सके तो आप मेरा कॉंटेक्ट लिस्ट में नंबर होगा डिस्क्रिप्शन में उस पर कॉल करके आप और कर सकते हैं बेटी बोड और बाके इसमें बीना चेंज के नहीं बनाया जा सकता मैं यहीं कहूंगा कि आप